क्या धरती के अंदर पाताल लोक वाली कहानी पर आपको भी विश्वास है? दोस्तों, आज हम बात करेंगे एक ऐसे टॉपिक पर जो हमारी पौराणिक कथाओं और कहानियों का हिस्सा रहा है। क्या आपको भी लगता है कि सच में धरती के नीचे या धरती के अंदर कोई पाताल लोक है? जबकि कई लोग मानते हैं कि धरती के नीचे सिर्फ पानी है। आइए विज्ञान के जरिए इस सच को जानने की कोशिश करते हैं। कई धर्मों में पाताल लोक का उल्लेख मिलता है। हिंदू पौराणिक शास्त्रों में चौदह लोकों का जिक्र मिलता है, जिनमें से सात लोक धरती के ऊपर और सात लोक धरती के नीचे बताए गए हैं, जिनमें से एक पाताल लोक है जो जमीन की सतह के नीचे स्थित है, ऐसा माना जाता है। पौराणिक शास्त्रों के हिसाब से पाताल लोक जमीन के नीचे स्थित एक अदृश्य दुनिया है। हिंदू धर्म में पाताल लोक को नागों और अन्य पौराणिक प्राणियों का निवास स्थान माना गया है, जबकि कुछ धर्मों में पाताल लोक को मृतकों की आत्माओं का निवास स्थान भी माना जाता है। दुनिया के अलग-अलग देशों में पाताल लोक के बारे में कई कहानियां और किस्से मशहूर हैं। चाइनीज एकेडमी ऑफ साइंस में एक रिपोर्ट पब्लिश हुई जिसमें दावा किया गया कि धरती के अंदर दो पाताल लोक हैं। वहां तक पहुंचने के लिए सत्तर हजार योजन यानी लगभग नौ लाख दस हजार किलोमीटर की गहराई पर जाना होगा। इसका कोई जवाब अभी फिलहाल मौजूद नहीं है, क्योंकि इसका वैज्ञानिक आधार अब तक उपलब्ध नहीं हो पाया है। एक और कई लोग मानते हैं कि धरती के अंदर सिर्फ पानी ही पानी है, क्योंकि उन्हें लगता है कि जब भी कहीं कोई खुदाई की जाती है या कुआं बनाया जाता है तो धरती के नीचे एक खास गहराई पर जाने पर पानी मिलता है। धरती के अंदर पानी की मात्रा हर जगह एक समान नहीं होती। नदियों और तालाबों के पास जमीन के नीचे पानी की उपलब्धता अधिक होती है, जबकि रेगिस्तानी इलाकों में यह कम होती है। मगर लोगों को लगता है ज्यादा मिलता हो या कम, मगर धरती के अंदर एक निश्चित गहराई पर जाने पर पानी मिलता ही है। इसलिए कई लोग भ्रमित रहते हैं कि धरती के नीचे सिर्फ पानी है, लेकिन यह सच नहीं है। तो फिर धरती के नीचे क्या है? अगर विज्ञान की बात करें तो उसके हिसाब से धरती तीन मेन परतों में बटी हुई है, जो है क्रस्ट, मैंटल और कोर। धरती की सबसे ऊपरी परत क्रस्ट कहलाती है, इसके नीचे मैंटल और सबसे अंदर कोर होती है। जैसे जैसे हम धरती के अंदर गहराई में जाते हैं, वैसे वैसे तापमान और दबाव बढ़ता जाता है। लेकिन धरती की संरचना हर जगह एक जैसी नहीं होती। इसमें कहीं चट्टानें मौजूद हैं, तो कहीं लावा, तो कहीं यह सॉलिड स्टेट में है। शायद आपको यह पहले से मालूम हो कि इसी अत्यधिक टेम्परेचर की वजह से जमीन के अंदर प्रेशर बहुत ज्यादा हो जाता है।
जो चट्टानों पर दबाव डालकर उनमें हलचल पैदा करता है। इसलिए दबाव बदलने से ये चट्टानें जब भी आपस में टकराती हैं तो उसका असर हमें जमीन पर भूकंप के रूप में दिखाई देता है। जब हम धरती के और अंदर जाते हैं तो हमें लावा यानी मैग्मा मिलता है, जो बहुत ज्यादा गर्म होता है। यह मैग्मा मैंटल लेयर में मौजूद होता है, जो ज्वालामुखी विस्फोटों का कारण बनता है। हालांकि कुछ साइंटिस्ट का मानना है कि मैंटल लेयर में कुछ ठोस क्षेत्र हो सकते हैं, जिन्हें पाताल लोक कहा जा सकता है। पर यह बात कितनी सटीक है, इस बात का कोई प्रमाण नहीं मिला है, क्योंकि वैज्ञानिक अब तक ऐसा कोई उपकरण नहीं बना सके हैं जो पृथ्वी की मैंटल लेयर तक पहुंच सका हो। ऐसा इसलिए है क्योंकि मैंटल लेयर में पहुंचने से पहले ही धरती के नीचे इतना ज्यादा तापमान मिलता है कि उसमें किसी भी उपकरण का टिकना असंभव है। सब मशीनें उस टेम्परेचर में पिघल जाएंगी। इसलिए धरती के नीचे का रहस्य एक गुत्थी की तरह सामने खड़ा है, जिसमें कुछ अनुमान है और कुछ साबित हो चुके तथ्य। रही बात धरती के अंदर जीवन की, तो धरती के नीचे जीवन मौजूद है, लेकिन यह जीवन हमारी कल्पनाओं से थोड़ा अलग है। यहाँ आपको कोई नागवंश, राक्षस साम्राज्य या आत्माओं का वास नहीं मिलता। यहाँ बस कुछ खास तरह के माइक्रो ऑर्गेनिजम्स जैसे बैक्टीरिया, फंगस और वायरसेस पाए गए हैं। साइंटिफिक रिसर्च और खोजों के अनुसार धरती की सतह से लेकर पाँच किलोमीटर तक की गहराई में माइक्रो ऑर्गेनिजम्स पाए गए हैं। ये जीव हाई टेम्परेचर, हाई प्रेशर और लो न्यूट्रिशन में भी जीवित रहते हैं, जहां सामान्य जीवन संभव नहीं होता। धरती के नीचे जीवन का अध्ययन करने से हमें यह समझने में मदद मिलती है कि जीवन कितनी कठोर परिस्थितियों में भी पनप सकता है। यह जानकारी हमें यह सोचने पर मजबूर करती है कि क्या हमारे सौर मंडल या अन्य ग्रहों पर भी जीवन हो सकता है, जहां परिस्थितियां अत्यंत कठिन हैं। तो दोस्तों, पाताल लोक की कहानी और वैज्ञानिक तथ्यों को समझने के बाद हमें यह पता चलता है कि धरती के अंदर का सच हमारी कल्पनाओं से कहीं अधिक जटिल और अलग है। पाताल लोक की कहानियां हमारी सांस्कृतिक धरोहर का हिस्सा हो सकती है, लेकिन विज्ञान ने हमें धरती की असली संरचना और रहस्यों के बारे में बहुत कुछ सिखाया है, जिसके आधार पर यह कहा जा सकता है कि धरती के नीचे कोई पाताल लोक मौजूद नहीं है। दोस्तों, इस वीडियो से पहले क्या आपको भी इन पाताल लोक की कहानियों पर यकीन था? अपना जवाब हमें नीचे कमेंट में जरूर बताएं। उम्मीद है आपको यह जानकारी पसंद आई होगी। अगर हाँ, तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें ताकि आपको ऐसी ही जानकारियां आगे भी मिलती रहे। अब जल्द मिलते हैं एक और इंटरेस्टिंग और इंफॉर्मेटिव वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।